E point builds a desire for learning.
Hello friends, मैं हूं अविनाश देवांगन और ई पॉइंट चैनल में आप सबका स्वागत है। तो आज हम CSIR NET के ऑनलाइन कोर्सेज को आगे बढ़ाएंगे, जिसमें हम Real analysis के चैप्टर Series के हम कुछ टॉपिक्स को देखेंगे। ये हमारे इस चैप्टर का थर्टींथ नंबर का पार्ट है। तो आज का हमारा टॉपिक है Raabe's test। इसके पहले भी हमने बहुत सारे जो है टेस्ट हमने बताए हैं कन्वर्जेंस ऑफ रियल नंबर्स के लिए या रियल जो Series है उसके लिए। तो आज का हमारा टॉपिक Raabe's test है। इसका अगर आप नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस टेस्ट को। तो Raabe's test क्या कहते हैं? Let U N be the series of positive terms. ये हमने कोई Series लिया यू एन। अब इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, इसके पहले भी D'Alembert test हमने जो इसमें देखा था कि उसमें हम जो है रेशियो पहले निकालते थे, तो वही चीज़ इसमें जी है। यहाँ पर देखो U N upon U N plus one, ये जो है इसका क्या होंगे, रेशियो होंगे। तो इसमें थोड़ा सा बस आ, क्या हुआ है, जिस रेशियो में जो है वन को हम माइनस करते हैं और इसके साथ एन का मल्टीप्लिकेशन करते हैं, और जब हम इसमें लिमिट लगाते हैं तो इसकी कोई पर्टिकुलर एल यानी कि लिमिट हमको मिल जाती है। तो इसके थ्री कंडीशंस होंगे, देखो कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस के लिए। आ, अगर ये जो एल की वैल्यू है वो ग्रेटर देन वन है तो Series जो है कन्वर्जेंट होंगे, एंड जो एल की वैल्यू है वो लेस देन वन होंगे यानी कि Series जो है वो डाइवर्जेंट होंगे, और एल की वैल्यू अगर इक्वल्स टू वन आ जाती है इसका मतलब है Series जो है वो फेल्स हो जाएंगे। तो जब Series फेल्स होते हैं तो हम उसमें दूसरा टेस्ट जो है अप्लाई करते हैं। यहाँ पर अब आगे इसमें कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। सबसे पहले एक बात यहाँ लिखी हुई है note, Raabe's test is applied when D'Alembert's ratio test fail. जब रेशियो टेस्ट जो है D'Alembert का रेशियो टेस्ट जब फेल हो जाता है तो हम क्या करते हैं, Raabe's test का यूज करते हैं। तो हम इसका एग्जांपल देखते हैं। Test the convergence of the following series. ये हमारे पास एक Series गिवन है x square plus two square upon three into four x to the power four. तो आगे बढ़ते जा रहे हैं Series देखिए, तो इसका nth टर्म क्या होंगे, Series का nth टर्म यहाँ से निकालते हैं हम, ये आगे बढ़ते जाएगा। तो two to the power two plus four square into six square so on two n square. ये कैसे हुआ देखिए, यहाँ पर ये जो है टू फोर सिक्स आगे और भी आएंगे, एट वाले टर्म्स आएंगे, यानी कि सम यहाँ पर ये जो है हमारे पास इवन नंबर्स दिख रहे हैं। इवन नंबर्स के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, टू एन यूज़ करते हैं। तो हमने इसको न्यूमरेटर में हमने इस पोर्शन को पुटअप कर दिया। अब नीचे देखिए थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट ये सारे आगे जा रहे हैं। तो अगर आप इस टर्म को देखें, देखिए यहाँ पर थ्री फोर फाइव, अगर मैं यहाँ पर टू एन प्लस वन रखता हूँ, यानी कि टू एन प्लस वन में वन वैल्यू मैंने पुटअप किया तो हमको मिला टू प्लस वन थ्री। अगर मैंने यहाँ पर टू पुटअप किया तो हमको मिला टू टू ज़ा फोर प्लस वन फाइव, तो ये हमको टर्म्स मिलते जा रहे हैं। और अगर two n plus two put up करें, यानी कि हम इसमें वन पुटअप करें तो हमको मिला टू प्लस टू यानी कि फोर। अगर थ्री पुटअप करें, हाँ, टू पुटअप करें, टू टू ज़ा फोर, फोर प्लस टू सिक्स, हमको ये टर्म मिल रहा है, यानी कि दोनों टर्म को हमने इस फॉर्म में चेंज कर दिया। और एक्स टू द पावर जो है हमको क्या मिल रहे हैं, एक्स टू द पावर देखो यहाँ पर सबसे पहले टू, फिर फोर, फिर सिक्स, फिर एट, यानी कि जो है कौन से नंबर्स यहाँ पर टू एन प्लस टू इस फॉर्म में होंगे, ये वाले जो फॉर्म हमको दिख रहे थे उस फॉर्म में हमको मिलेंगे। तो आगे हम देखते हैं इसमें यू एन प्लस वन हम निकालेंगे। यू एन प्लस के लिए हम जहाँ पर एन है वहाँ पर एन प्लस वन पुटअप कर देंगे तो हमको ये मिल जाएगा। अब इसमें हम रेशियो निकालते हैं, क्योंकि हमने बताया था कि D'Alembert test जब यूज़ करते हैं हम, अगर series जो है वो टेस्ट जो है वो फेल्स हो जाता है तब हम आ, इसका यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम रेशियो निकालेंगे, वहाँ से हमको पता चलेगा कि टेस्ट जो है आप फेल हो रहे हैं क्या हो रहे हैं। तो हमने क्या किया, इसको डिवाइड किया दोनों को, तो ये पूरे सारे टर्म्स देखो, ये इवन नंबर वाले टर्म्स जो है वो भी कैंसिल हो जाएंगे, ऑड नंबर्स वाले टर्म्स है वो भी कैंसिल हो जाएंगे। हमारे पास बचा x to the power two n plus two और यहाँ बचा two n, two n plus three, two n plus four upon यहाँ बचा two n plus two square और x to the power two n plus four, ये हमारे पास बच गया। देखो तो हमने उस टर्म को यहाँ पर लिख दिया ये इस फॉर्म में, ये देखिए। अब देखिए इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो हमको मिलता है four n square plus fourteen n plus twelve upon n four n square plus eight n plus four, ये हमको मिल गया। अब यहाँ से एन को अगर कॉमन लेते हैं तो एन एन वाला टर्म हमारे पास कैंसिल आउट हो गया। कैंसिल आउट होने के बाद हमको ये मिला। अब इसमें हम अगर लिमिट लगाते हैं एन टेंड्स टू इन्फिनाइट, तो ये टर्म, ये टर्म, ये टर्म और ये टर्म, ये फोर, ये जितने भी टर्म्स दिख रहे हैं वो सारे जीरो हो जाएंगे। हमको मिला फोर अपॉन फोर, यानी कि ये वन हो जाएंगे। तो हमको मिला वन अपॉन एक्स स्क्वायर। तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर को हम देखेंगे बाय द रेशियो टेस्ट, जो D'Alembert test था वो उसके इससे हिसाब से क्या होंगे, तो u n is a convergent if one upon x square is greater than one. तो एक्स को जब इधर हम ले गए एक्स स्क्वायर को, तो क्या हो गया, x square is less than one. तो इस कंडीशन में क्या होंगे, कन्वर्जेंट होंगे। And one upon x square is less than one अगर हम लेते हैं, यानी कि x square is greater than one, ये हमारे पास आएंगे, तो इसके लिए जो है series जो है डाइवर्जेंट। और one upon x square is equal to one, यानी कि x square is equal to one हमारे पास मिल गई, यानी कि series जो है हमारे पास फेल्स हो जाएंगे। तो इस कंडीशन में हम Raabe's test का यूज़ कर सकते हैं। तो इस कंडीशन को हम लगाते हैं कि x square is equal to one. तो हमने जो स्टार्टिंग में यहाँ पर series हमको मिला था, ये जो टर्म मिला था रेशियो, इसमें से हम x square is equal to one put up कर रहे हैं। तो वन पुटअप करने पर हमको ये nth टर्म इसका मिलता है, देखो ये, तो इसको हम सॉल्व करेंगे अब एन इंटू जो Raabe's test होता है उसके हिसाब से कि n into u n upon u n plus one minus one, हमने यहाँ पर इस पूरे को यहाँ पर बैठा दिया।
अब इसको हम एलसीएम लेके सॉल्व कर देंगे तो क्या आएगा हमारे पास ये, तो four n square plus fourteen n plus twelve. अब ये जो टर्म है वन के साथ मल्टीप्लाई होके पूरे माइनस में आ जाएंगे, ये देखो पूरे टर्म जो है माइनस में आ गए, तो four n square four n square cancel. इन दोनों को सॉल्व करने पर हमको मिला सिक्स एन स्क्वायर, इन दोनों को सॉल्व करने पर मिला यहाँ पर हाँ, हमारे पास एट एन, ये सब हमारे पास आ, मिल गए हैं। तो four n square plus eight n plus four, ये एन का भी इसमें मल्टीप्लाई किए तभी हमको मिला। अब यहाँ पर देखिए इसमें अगर हम लिमिट लगाते हैं, यहाँ पर एन स्क्वायर को हम दोनों से कॉमन ले लिए, हमको मिला six plus eight upon n, four plus eight upon n plus four upon n square. तो यहाँ पर हमने जब लिमिट पुटअप किया इन्फानाइट तो हमको सिक्स अपॉन फोर यानी कि टू अपॉन थ्री मिल जाता है, हाँ सॉरी थ्री अपॉन टू मिल जाता है। तो थ्री अपॉन टू जो है वन से ग्रेटर होंगे क्योंकि वन पॉइंट फाइव वैल्यू आई। तो बाय द Raabe's test हमको क्या पता चल गया कि कंडीशन जो S x square is equal to one से हमको पता चल गया कि ये जो है वो कन्वर्जेंट होंगे, और ये जो है कन्वर्जेंट है किस कंडीशन में, जब x is equal to x square is equal to one आते हैं, यानी कि लेस देन और इक्वल टू दोनों की कंडीशन में हमको कन्वर्जेंट मिल रहा है और ग्रेटर देन के कंडीशन में हमको जो डाइवर्जेंट मिल रहा है। अब इसका एक और एग्जांपल देखते हैं, सेकंड एग्जांपल, वही चीज़ हमको टेस्ट करना है कि कन्वर्जेंट है कि डाइवर्जेंट है। तो इसके लिए हमने ये ले लिया, इसका भी nth term u n is equal to हमने लिया। देखो यहाँ पर हमको हमारे पास बन रहा है वन थ्री फाइव, यानी कि हमको ऑड नंबर मिलता है, तो हमने लिखा one into three into five so on two n minus one upon जो है यहाँ पर हमको जो इवन नंबर मिल रहा है तो two into four into six so on two n, और एक्स टू दी पावर क्या दिख रहा है यहाँ पर one three one two three four, यानी कि हम यहाँ क्या करेंगे एन प्लस वन टर्म लेंगे अपॉन टू एन प्लस वन। ये हमने इसको जो है अरेंज कर दिया इस फॉर्म में एंथ टर्म इसका। अब इसके बाद हम निकालेंगे यू एन प्लस वन, तो यहाँ जहाँ भी एन है वहाँ पर एन प्लस वन हमने पुटअप किया, हमको मिला। अब इसके बाद सेम वही चीज़ करना है, वही प्रोसेस रिपीट हो रहा है कि हम इसका जो है रेशियो निकालेंगे। रेशियो निकालने पर ये पूरे ऑड नंबर्स वाले इवन नंबर्स वाले सारे टर्म्स जो है कैंसिल हो गए, हमारे पास बचा x to the power n plus one upon two n plus one, और इधर बचा two n plus two, two n plus three upon में बचा टू एन प्लस वन और x to the power n plus two, ये हमारे पास बच गया। अब इसको फिर से हम सॉल्व करेंगे तो हमको क्या मिलता है, ये देखो, देखो ये दोनों टर्म सेम दिख रहे हैं हमको, ये दोनों टर्म जो सेम आए वो जो है यहाँ पर आके स्क्वायर हो जाएंगे, होल स्क्वायर, और ये दोनों टर्म को हमने वैसे ही लिख दिया। और ये एक्स वाले पोर्शन को सॉल्व करने पर हमको मिलता है वन अपॉन एक्स। फिर से वही चीज़, यहाँ से भी एन और यहाँ से एन, दोनों से हमने एन को कॉमन ले लिया तो हमको मिला two plus two upon n और टू प्लस थ्री अपॉन एन, और यहाँ से भी हमने एन को कॉमन लिया तो ये एन स्क्वायर कॉमन आ जाएंगे, एन स्क्वायर कॉमन लिया तो हमारे पास ये आ गया, तो n square n square cancel out होके फिर से हम इसमें लिमिट लगाएंगे तो ये पूरा टर्म जो है जीरो हो जाएगा, ये टर्म, ये टर्म और ये टर्म, यानी कि हमको मिला two into two upon two square यानी कि फोर, तो फोर फोर कैंसिल होके हमको मिला ओनली वन अपॉन एक्स। फिर से वही चीज़ D'Alembert test जो है गिवन series कन्वर्जेंट कब होंगे? कन्वर्जेंट तब होंगे जब वन अपॉन एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन वन होगी, यानी कि x is less than one होगी। और डाइवर्जेंट कब होंगे? जब one upon x is less than one, यानी कि ये इधर जाके x is greater than one और x is equal to one पर जो है वो टेस्ट जो है फेल्स हो जाएंगे। तो उस कंडीशन में हम यूज़ करेंगे Raabe's test का। तो Raabe's test x is equal to one के लिए हमने x is equal to one इसमें पुटअप किया, ये जो हमको रेशियो मिला था उस फॉर्म में हमने पुटअप किया ये। इसको आगे जब हम सॉल्व करते हैं, मल्टीप्लाई किए इसको, फिर हमने n u n upon u n plus one minus one जो Raabe's test का कंडीशन था उसको हमने यहाँ पुटअप किया। ये रखने के बाद अब इसका हम क्रॉस मल्टीप्लाई इधर करेंगे, यानी कि एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे, तो फिर से वही चीज़ होगा कि ये दोनों टर्म्स कैंसिल हुआ, इसको सॉल्व किए तो हमको मिला six n plus five upon four n square plus four n plus one. फिर से हमने एन स्क्वायर एन स्क्वायर को यहाँ से एन को यहाँ से कॉमन लिया तो ये एन स्क्वायर हो जाएंगे, और यहाँ से भी हमने एन स्क्वायर कॉमन ले लिया, यानी कि ये टर्म्स कैंसिल हो गए। और यहाँ पर हम जब एन की वैल्यू इन्फानाइट पुटअप करेंगे, यानी कि लिमिट लगाने के बाद, तो ये पूरा जो टर्म है वो जो अपॉन में एन आ रहे हैं वो टर्म जो है जीरो हो जाएंगे। तो हमको मिला सिक्स अपॉन फोर, यानी कि सिक्स अपॉन फोर यानी कि हमको थ्री अपॉन टू मिला, this is greater than one. तो बाय Raabe's test अगर वन से ये ग्रेटर वैल्यू आ रही है मतलब ये क्या होंगे, कन्वर्जेंट होंगे x is equal to one के लिए। तो हमको कंडीशन क्या मिला कि लेस देन और इक्वल टू वन के लिए जो है, इक्वल टू के लिए x की वैल्यू के लिए ये जो है series कन्वर्जेंट होंगे, और x is greater than one के लिए series जो है वो डाइवर्जेंट होंगे। एक और एग्जाम्पल यहाँ पर रखा हुआ है, देखो एग्जाम्पल थ्री, अगर इस पर ध्यान दे, ये लॉग के फॉर्म में दिख रहे हैं, ये लॉग वाले सारे क्वेश्चंस दिख रहे हैं। तो इसमें हमें यू एन जो है हमारे पास x to the power n plus one log n plus one power q, n plus one term हम यहाँ पर निकालेंगे, दोनों का फिर से हम क्या करना है, रेशियो निकालना है। तो रेशियो निकालने पर हमको क्या मिलता है, देखिए इस टर्म में आ, ये तो x plus n plus one, यहाँ से भी n plus one term cancel हो गया, तो हमारे पास मिला वन अपॉन एक्स। और इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो log n plus one to the power q और ये log n plus two to the power q, तो इसको हम आगे सॉल्व कर रहे हैं। देखिए तो ये तो एज इट इज़ है, ये वाला टर्म तो हमको एज इट इज़ दिख रहा है। इस टर्म में हमने क्या किए, इसको हमने log n plus one plus कर दिए और log n plus one minus कर दिया, और ये वाला टर्म जो है एज इट इज़ जो था हमारे पास। अब one upon x log n plus one log n plus one plus log, इन दोनों को हम क्या लिख सकते हैं, लॉग के रूल से n plus two upon n plus one, क्योंकि यहाँ पर माइनस का साइन है। अब log n plus one upon log n plus one plus log, इसमें हमने इसको डिवाइड कर दिया तो हमारे पास क्या मिलेंगे, तो n one plus one upon n plus one और होल पावर अगर हमको q मिल जाएंगे।
ये कंडीशन कैसा है, देखो ये कंडीशन जो है इसको हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं। सॉल्व करके देखिए इसको, जब n प्लस वन के इधर मल्टीप्लाई होगा तो n plus one plus one क्या मिलेंगे, n प्लस टू और अपॉन में n प्लस वन, इसलिए इस फॉर्म को हम इस फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब यहाँ से देखिए फिर से वन अपॉन एक्स, अब ये जो टर्म है इसको हमने नीचे ला के यहाँ डिवाइड कर दिया, तो डिवाइड करेंगे तो ये टर्म जो है ये दोनों टर्म्स कैंसिल हो जाएंगे यहाँ डिवाइड करने के बाद, और यहाँ पर हमने डिवाइड किया तो इसमें जो है हमारा फॉर्मूला पुटअप होगा। तो log one plus one upon n plus one, इसमें जो हमने एक फॉर्मूला लगा दिया यहाँ पर, ये log का एक फॉर्मूला इसमें होता है log one plus one upon n, इसके लिए फॉर्मूला पुटअप किए। तो log n tends to infinite, ये जो फॉर्मूला है आपको आगे की वीडियोस में दिख जाएंगे, हमने उसमें फॉर्मूलाज को और भी पुटअप किए हैं। Limit n tends to infinite, हमको हम क्या मिला, इसका लिमिट जो है वन अपॉन एक्स मिल गया। अब लिमिट जब वन अपॉन एक्स मिला तो इसका मतलब क्या है, कन्वर्जेंट कब होंगे, बाय D'Alembert ratio test से। वन अपॉन एक्स जो है वन से ग्रेटर है, और अगर x जो है ये लेस देन है वन से तो ये कन्वर्जेंट हो रहे हैं। अगर one upon x is less than one यानी कि x is greater than one, this condition में क्या होंगे, डाइवर्जेंट होंगे, और x is equal to one के लिए फेल हो जाएंगे। तो हम इसमें क्या करेंगे, फिर से Raabe's test लगाएंगे। तो यहाँ से हमको मिलता है u n upon u n plus one, ये हमने यहाँ पर पुटअप कर दिया। आ, अब इसमें u n u n upon u n plus one minus one, अब इसका limit n tends to infinite अगर हम इसमें पुटअप करते हैं तो हमको मिलता है यहाँ से ये फॉर्म, इसमें हमको ये फॉर्म मिल गया। अब यहाँ से देखो, इसमें अगर मैं पुटअप करूँ n tends to infinite, तो n tends to infinite क्योंकि नीचे में जितने भी टर्म्स है वो n वाला टर्म्स है, तो ये ओवरऑल जीरो हो जाएंगे, यानी कि हमको जीरो मिलता है वो this is less than one, यानी कि क्या होंगे, by Raabe's test the series is divergent if x is equal to one. मतलब यहाँ पर क्या हो रहे हैं कि less than one, x is less than one के कंडीशन में जो है कन्वर्जेंट आ रहे हैं और x is greater than one के कंडीशन में डाइवर्जेंट आ रहे हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, हम आपके लिए और भी ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस लाएंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।